नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ रंजन और आप देख रहे हैं हमारे youtube channel dj prince mohwadiya। तो फ्रेंड स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे नए वीडियो में। और आपको बताते चलें कि फ्रेंड आज हम बहुत ही शानदार टॉपिक पर बात करने वाले हैं। हम बात करेंगे कि हमें cabinet kon sa lena chahiye। यानी कि आप देखे होंगे कि डबल पंद्रह में दो तरह का cabinet आता है फ्रेंड। एक जो होता है कि पीछे से चिपटा हुआ होता है, जिसे कि हम v type का cabinet कहते हैं, और दूसरा जो होता है फ्रेंड वो square वाला होता है, यानी कि चारों कोना जो है उसका बराबर होता है फ्रेंड, वो पीछे से चिपटा हुआ नहीं होता है। तो हमें कौन सा लेना चाहिए और किसमें जो है बेहतर क्वालिटी हमें सुनने को मिलती है फ्रेंड, तो चलिए हम इसी के बारे में आज बात करेंगे। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा और यदि मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कीजिएगा। तो चलिए बिना लेट किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ हम बात कर रहे हैं इस प्रकार के cabinet की, जो कि आप देख पा रहे हैं। पहला जो cabinet है वो है v type का, जो कि पीछे से चिपटा हुआ है, जो कि jbl model में आता है फ्रेंड। और यहाँ जो दूसरा cabinet है फ्रेंड वो सीधा है, ये देखिए square वाला है, यानी कि चारों कोना बराबर है इसका। तो आप देखे होंगे इस प्रकार का cabinet होता है। अब आपके पास कौन सा cabinet है आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड। तो चलिए अब हम बात करते हैं यहाँ इसके आगे में कि इसके बारे में पूरा डिटेल से हम जानेंगे फ्रेंड। और यहाँ आपको बता दें कि मैं जो भी आपको यहाँ बता रहा हूँ फ्रेंड, वो मैं अपना खुद का अनुभव बता रहा हूँ, ये नहीं कि किसी कंपनी ने ऐसा लिखा है, लेकिन मैं अपना खुद का अनुभव बता रहा हूँ जैसा कि मैंने नोटिस किया है। मैं भी दोनों cabinet का यूज कर चुका हूँ फ्रेंड, और सेम वाटेज का स्पीकर लगा के। तो अभी हम आपको इसके बारे में पूरा चलिए डिटेल बताते हैं, आप भी देखिए और आपको कैसा लगता है आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए फ्रेंड। फ्रेंड यहाँ जैसा कि मैंने अनुभव किया है, जो ये पीछे से चिपटा हुआ cabinet होता है फ्रेंड, वो उसमें जो है लॉन्ग थ्रो ज़्यादा मिलता है, यानी कि आवाज़ जो है फ्रेंड वो बहुत दूर तक जाता है, हालांकि उसमें थोड़ा सा जो है बेस कम मिलता है। और यहाँ square वाला जो है फ्रेंड उसमें जो है लॉन्ग थ्रो थोड़ा कम मिलता है, जैसा कि मैंने अनुभव किया है। अब हम बात करते हैं फ्रेंड बेस के बारे में। तो यहाँ देखिए बेस जो है इस वाले cabinet में, जो कि v type का cabinet होता है, उसमें बेस थोड़ा सा कम आता है। वहीं जो square वाला cabinet है फ्रेंड उसमें जो है बेस थोड़ा सा ज़्यादा आता है, लेकिन लॉन्ग थ्रो उसमें कम आता है। तो अब हम जानते हैं कि ऐसा होता क्यों है। तो फ्रेंड आपको बता दें कि v type का जो बॉक्स है, जो कि jbl model में है फ्रेंड, वो जो है पीछे से चिपटा हुआ होता है, तो उसमें जो है थोड़ा सा जगह कम होता है, जिससे कि साउंड जो है उसमें जल्दी से पूरा भर जाता है और प्रेशर से बाहर आने लगता है, यानी कि तेज़ रफ्तार से बाहर आने लगता है, जिस कारण से लॉन्ग थ्रो है जो फ्रेंड वो ज़्यादा मिलता है, बहुत दूर तक हमें उसका साउंड सुनने को मिलता है। वहीं बात करें square वाला cabinet के बारे में, तो फ्रेंड ये square वाला cabinet होता है वो चारों तरफ से बराबर होता है, यानी कि उसमें फुल जगह होता है फ्रेंड, और उसके अंदर स्पीकर बजता है तो फ्रेंड उसमें जो है साउंड थोड़ा सा लेट से भरता है, क्योंकि उसमें जगह ज़्यादा होता है और साउंड का प्रेशर जो है वो बाहर जब निकलता है तो वो थोड़ा सा कम तेज़ रफ्तार में निकलता है फ्रेंड, जिस कारण से साउंड का जो है क्वालिटी वो बहुत दूर तक नहीं जाता है और उसमें बेस बन जाता है और वो धीरे धीरे जो है फ्रेंड बेस ज़्यादा निकालने लगता है और लॉन्ग थ्रो उसमें कम हो जाता है।
तो फ्रेंड यदि आप भी ये दोनों बॉक्स का यूज किए हैं, यानी दोनों टाइप के बॉक्स को यूज किए हैं, तो आपको कैसा जो है अनुभव हुआ है फ्रेंड, वो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं फिर किसी अगले नए वीडियो में।